Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में स्कूलों के लिए जारी हुई नई गाइडलाइन। Jharkhand में कोरोना संक्रमण के कम होते मामले के बीच राज्य की hemant Soren सरकार ने शिक्षण संस्थानों को खोलने का आदेश दिया है। दरअसल बीते सोमवार को राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में लंबे अरसे से बंद चले आ रहे स्कूल को खोलने का निर्णय लिया गया। अब ऐसे में स्कूलों को खोलने के साथ ही राज्य सरकार ने कई गाइडलाइन भी जारी किए हैं, जिनका पालन सभी स्कूलों को करना होगा। राज्य सरकार के निर्देश के अनुसार स्कूलों को क्लास के दौरान कोरोना गाइडलाइन का समुचित ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। स्कूलों में सभी लोग मास्क का इस्तेमाल करें और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। यह सारी व्यवस्था स्कूल प्रबंधन को सुनिश्चित करनी होगी। इसके साथ ही स्कूलों को अपने क्लास रूम से लेकर स्टाफ रूम और कॉरिडोर तक को समय समय पर सैनिटाइज करना होगा। वहीं जगह जगह शारीरिक दूरी और कोविड नियमों के पालन के लिए बोर्ड और पोस्टर भी लगाने होंगे। वहीं स्कूलों में केवल ऐसे शिक्षक को क्लास लेने की इजाज़त होगी जिन्होंने कोरोना वैक्सीन का दोनों डोज ले लिया हो। स्कूलों और संस्थानों में किसी प्रकार के सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रतिबंध रहेंगे। मौसम विभाग के अनुसार Ranchi में अगले 24 घंटे तक मौसम शुष्क रहने का अनुमान है। मौसम विभाग ने गुरुवार के दिन सुबह और दोपहर तक मौसम के शुष्क रहने की संभावना जताई है। वहीं Jharkhand के उत्तरी पूर्वी तथा निकटवर्ती मध्य हिस्सों में हल्की बारिश होने व वज्रपात की भी संभावना मौसम विभाग ने जताई। मौसम शुष्क रहने की वजह से Ranchi में सुबह सुबह लोगों की चहल पहल देखने को मिल रही है। लोग पहले की तरह अपने अपने कामों पर लौटते दिख रहे हैं। धनबाद खदान हादसा, घायलों का छुपकर करा रहे इलाज। धनबाद के निरसा गोपीनाथपुर में अवैध खनन में हादसे की खबर जैसे सार्वजनिक हुई, सैकड़ों की संख्या में लोग कोलियरी की ओर भागे। नेता अधिकारी से लेकर बड़ी संख्या में लोग जुटे। वहीं अवैध खनन में संलिप्त लोग अंडरग्राउंड हो गए। भीड़ जुटने के पहले घायलों को लेकर परिजन फरार हो गए। कई का इलाज बंगाल के कुछ निजी अस्पताल एवं क्लिनिक में कराए जाने की सूचना है। दस से अधिक लोग घायल भी हुए हैं। घटनास्थल पर खनिकों के सामान बिखरे पड़े थे। कलाकार बंटी सिंह नहीं रहे, नागपुरी को दिलाई थी पहचान। झालीवुड के स्टार कलाकार और गायक बंटी सिंह का आज निधन हो गया है। जानकारी के मुताबिक उन्हें सांस लेने में तकलीफ हो रही थी, जिसके बाद उन्हें Ranchi के गुरु नानक अस्पताल में भर्ती कराया गया था। वह पिछले चार दिनों से वेंटिलेटर पर थे, लेकिन जिंदगी से जंग लड़ने के बाद आज उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया। हरमू के मुक्तिधाम में दोपहर दो बजे आज उनका अंतिम संस्कार हो गया।
Jharkhand के छह फार्मेसी कॉलेज में छात्र नहीं ले सकेंगे दाखिला। फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया ने राज्य के बारह फार्मेसी संस्थानों के खिलाफ कार्रवाई की है। इसमें से छह ऐसे फार्मेसी संस्थान हैं जो सत्र बाईस तेईस के लिए अब पाठ्यक्रम का संचालन नहीं कर सकेंगे। साथ ही इनकी मान्यता को वर्तमान सत्र के लिए रद्द कर दिया गया है। वहीं छह फार्मेसी संस्थान के विभिन्न कोर्स के लिए सीटें घटा दी गई है। इन संस्थानों पर फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के नियम व शर्त का पालन न करने की शिकायत लगातार मिलती रही थी। साथ ही फार्मेसी संस्था के गलत तरीके से संचालन पर भी कार्रवाई की गई है। Jharkhand में जनवरी तक बजट की 40 प्रतिशत राशि खर्च। जनवरी तक विकास योजनाओं पर कुल तेईस हजार एक सौ पचासी करोड़ रुपए खर्च किए गए। यह विकास योजनाओं के लिए किए गए संशोधित बजट प्रावधान का चालीस पॉइंट चार तीन प्रतिशत है। योजना विकास विभाग ने जनवरी बाईस तक सभी विभागों द्वारा योजना मद के किए गए खर्च की यह जानकारी दी। योजना विकास विभाग की ओर से समीक्षा में यह जानकारी दी गई कि योजना मद का आकार बढ़ाकर संतावन हजार तीन सौ अड़तीस करोड़ रुपए कर दिया गया है। संशोधित योजना आकार के मुकाबले उनतीस हजार छः सौ अंठावन करोड़ रुपए का आवंटन आदेश जारी किया गया। विकास योजनाओं पर खर्च की गई राशि संशोधित योजना आकार का चालीस पॉइंट चार तीन प्रतिशत और आवंटन आदेश के मुताबिक अठहत्तर प्रतिशत है। सेना में नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी करने वाली महिला गिरफ्तार। हरियाणा पुलिस ने पंडरा ओपी पुलिस के सहयोग से सेना में नौकरी दिलाने के नाम पर एक करोड़ से अधिक की ठगी के आरोपी मधु यादव नामक महिला को गिरफ्तार कर लिया है। पिस्का मोड़ के पास तेल मिल गई स्थित सेंट्रल यूनिवर्सिटी के असिस्टेंट प्रोफेसर विजय यादव के फ्लैट से महिला की गिरफ्तारी हुई। पुलिस ने विजय यादव से भी पूछताछ की, लेकिन बाद में उसे मंगलवार की रात छोड़ दिया। मधु यादव खुद को खेलगांव स्टेडियम में बॉक्सिंग कोच बताती है। वह मूल रूप से हरियाणा के रेवाड़ी की है। पुलिस के अनुसार उसका पति सेना में है। Ranchi से पटना के लिए भी चलेगी वंदे भारत ट्रेन। आम बजट में देश में 400 नई वंदे भारत ट्रेन चलाने की घोषणा की गई। हालांकि Ranchi से हावड़ा के बीच वंदे भारत ट्रेन चलाने की तैयारी पहले से चल रही है। दक्षिण पूर्व रेलवे मुख्यालय के अधिकारी ने बताया कि अब Ranchi पटना के लिए भी वंदे भारत एक्सप्रेस मिलने की संभावना बढ़ गई है। पूर्व में रेलवे द्वारा वंदे भारत ट्रेन के लिए छप्पन रैक का निर्माण करने की बात कही गई थी। अब वित्त मंत्री ने 400 ट्रेन चलाने की घोषणा की है तो इसका लाभ बिहार Jharkhand के लोगों को भी मिलेगा। पलमा गुमला पथ में पैंतालीस सौ पेड़ काटे गए, छह हजार और पेड़ कटेंगे। पलमा गुमला पथ में अब तक पैंतालीस सौ पेड़ काटे गए हैं। घाघरा प्रखंड के चपका से सीसी गांव दस किलोमीटर तक सड़क किनारे आठ हजार पौधारोपण होगा। बता दें, पौधारोपण का यह कार्य नेशनल हाईवे द्वारा कराया जाएगा। हालांकि एनएच द्वारा एक लाख पाँच हजार पौधारोपण कराया जाना है, जिसमें एनएच द्वारा अभी आठ हजार पौधारोपण करने का प्रस्ताव बनाया गया है। बताते चले कि एनएच द्वारा Ranchi के पलमा और गुमला के करमडीपा तक फोर लेन सड़क का निर्माण कार्य कराया जा रहा है।
फोर लेन सड़क के निर्माण के दौरान बीच में आने वाली पेड़ों को काट कर हटा दिया जा रहा है। लगभग पैंतालीस सौ पेड़ काट कर हटा दिया गया है। इसके अलावा अभी भी और हजारों की संख्या में पेड़ हैं जिसे काट कर हटाया जाना बाकी है, जबकि लगभग छः हजार और पेड़ काटे जाएंगे। Jharkhand में मनरेगा वॉच की वार्षिक रिपोर्ट में कई खामियां। Jharkhand में मनरेगा की स्थिति बेहतर खराब है। दो फरवरी को मनरेगा के लागू हुए सोलह वर्ष पूरे होने पर स्वयंसेवी संगठन Jharkhand मनरेगा वॉच ने वार्षिक रिपोर्ट जारी की है। इसमें कहा गया है कि Jharkhand जैसे पिछड़े राज्य में यह कानून कई मायनों में वरदान साबित हो रहा है, लेकिन कार्यान्वयन ठीक से नहीं होने के कारण मजदूर इसमें टिक नहीं पा रहे। प्रथम लॉकडाउन से ठीक पूर्व Jharkhand में 48 लाख परिवार मनरेगा से पंजीकृत थे। ठीक एक वर्ष बाद फरवरी 2021 को यह आंकड़ा बासठ लाख हो गया। इस दौरान देश के विभिन्न हिस्सों से प्रवासी मजदूरों ने आकर अपना जॉब कार्ड बनवाया। ऐसे परिवारों की संख्या करीब तेरह लाख थी। अपर बाजार की दुकानों को सील करने पर सात फरवरी तक रोक। Jharkhand की राजधानी Ranchi के अपर बाजार की दुकानों को सील करने के नोटिस के खिलाफ मंगलवार को म्यूनिसिपल बिल्डिंग ट्रिब्यूनल में सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद ट्रिब्यूनल ने कुछ मामलों में सात और कुछ मामलों में आठ फरवरी तक नगर निगम की कार्रवाई पर रोक लगा दी है। इस दिन अब इन मामलों में फिर से सुनवाई होगी। ट्रिब्यूनल में कुल बारह प्रतिष्ठानों की ओर से नगर निगम की ओर से सील करने के आदेश के खिलाफ अपील दाखिल की गई है। Jharkhand के गढ़वा जिले में दवा दुकानें बिना लाइसेंस रिन्यूअल कराए ही धड़ेल से संचालित हो रहे हैं। इससे नियमों की सरेआम अवहेलना के साथ ही राजस्व का भी नुकसान हो रहा है। दवा दुकानदारों की माने तो जिला ज्वाइंट डायरेक्टर सह रीजनल लाइसेंस अथॉरिटी के पद रिक्त होने से दवा दुकानदारों का लाइसेंस रिन्यूअल नहीं हो पा रहा। यह स्थिति विगत चार माह से बनी है। इससे दवा के अवैध कारोबार को भी बढ़ावा मिल रहा है। Jharkhand में अपराध व नक्सल पर आज जिलों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करेंगे डीजीपी। Jharkhand में अपराध व नक्सल मामलों पर डीजीपी नीरज सिन्हा बुधवार को सभी जिलों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करेंगे। पुलिस मुख्यालय में बैठक सुबह ग्यारह बजे प्रस्तावित है। इस मौके पर हत्या, डकैती, लूट, फिरौती के लिए अपहरण, लेवी, दुष्कर्म, संगठित अपराध से जुड़े कांडों, अनुसंधान के लिए लंबित मामलों की भी जानकारी ली जाएगी। डीजीपी के निर्देश पर सभी जिलों के एसएसपी, एसपी, रेंज डीआईजी व जोनल आईजी को भी इस संबंध में सूचना भेजी गई है और उन्हें बैठक का एजेंडा दे दिया गया है। लोहरदगा के मूर्तिकार आर्थिक संकट से जूझ रहे। लोहरदगा में कोरोना की पहली लहर के बाद से ही मूर्तिकारों के जीवन में उथल पुथल मचा है। कई मूर्तिकारों की कमाई पर अंकुश लग गया है। वहीं लॉकडाउन के बाद जितने भी पर्व त्यौहार आए, भीड़ भाड़ पर रोक रहने, सादगी के साथ मनाए जाने व अल्प मांग होने के कारण बेहद कम मूर्तियां बनाई जाती रही।
वह भी अधिकांश मूर्तियां चार से पाँच फीट की ही बनाई जा रही। मूर्तिकार बताते हैं कि पिछले तीन सालों में कोरोना के कारण उन्हें बेहद कम कमाई हुई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.